हेलो बच्चो मैं हूँ माला शिर्वास्तो बच्चो आज मैं आपको फिर से letters of alphabet बताने आई हूँ तो जैसा कि मैंने अभी आपको A से J तक मेरी previous वीडियो में मैंने आपको सिखाया है आज मैं आपको इसके आगे सिखाने जा रही हूँ तो चलिए हम line पर लिखना सीखते हैं बच्चो देखिए आपकी notebook में four line होती है one, two, three, four तो हम लिखना शुरू करते हैं J के बाद क्या आता है? K हम K लिखेंगे three line पर देखिए one, two, three, three line पर हम इस line को ऐसे खीचते हैं और फिर इस line को टच करते हैं उपर और इस line को टच करते हैं नीचे यह हमारा बन गया capital K three line पर अब small K हम लिखेंगे यह देखिए इसको हम इस two line पर ही ऐसे बनाएंगे यह हमारा small K हो गया proper three line को टच करते हैं हम बनाएंगे यह देखिए ये टू लाइन पर और ये लाइन स्टेंडिंग लाइन त्री लाइन पर चलिए आगे देखते हैं L L फॉर लाइन होता है तो देखिए 1, 2, 3 तीन लाइन पर हम फिर से लाइन खीचेंगे और ऐसे ये हमारा हो गया कैपिटल L और स्मॉल L ये भी 3 लाइन पर ही बनेगा M कैपिटल M के लिए हम 2 स्टेंडिंग लाइन खीचेंगे 3 लाइन पर यहाँ एक पॉइंट लगाए और इस दोनों को ऐसे मैच कर दीचे ये हमारा हो गया कैपिटल M और स्मॉल M हम 2 लाइन पर बनाएंगे ये देखिए ऐसे M ओके ये हमारा हो गया कैपिटल M स्मॉल M अब हम दिखेंगे N 2 लाइन खीचेंगे 1, 2, 3 3 लाइन पर ही हम खीचेंगे ये देखिए ऐसे 1, 2, 3 अब यहाँ से यहाँ हम इसको मैच कर देंगे और ये हो जाएगा कैपिटल N और फिर हम स्मॉल N ये ऐसे लिखेंगे 2 लाइन पर अब देखिए हम O लिखेंगे 1, 2, 3 इसको भी हम 3 लाइन पर ही लिखेंगे O 3 लाइन पर और 1, 2, 2 लाइन पर हम स्मॉल O लिखेंगे तो बच्चों अब आपने देखा कि हमने लेटर्स को कैसे लाइन पर लिखा है तो अब तक मैंने आपको A से O तक लिखना लाइन पर सिखाया है ओके बच्चों अब आप इसको सीखिए थैंक यू